नमस्कार दोस्तों, मैं कन्हैया आपका स्वागत करता हूं Reasoning Master में, जहां पे आज हम आपको सिखाने वाले हैं सामान्य हिंदी वर्ण एवं ध्वनि को, जो कि आपका डीएलएड एग्जाम में बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगी। तो इसे हम लोग समझते हुए आगे बढ़ेंगे और कुछ प्रश्नों को सॉल्व भी यहाँ पे करने वाले हैं। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी ऑन कर लीजिएगा और इस वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करिएगा ताकि हमारा हौसला भी बना रहे। तो इसका पहला प्रश्न देखते हैं। तो यहाँ पे हम देख रहे हैं कि वर्ण क्या है। वर्ण के बारे में आज हम जानकारी आप लोगों को देने वाले हैं। बहुत ही सटीक तरीका जो कि आप लोग शायद ही कभी पढ़े होंगे या पढ़े भी होंगे तो भूल गए होंगे। तो मैं बिल्कुल उसी पैटर्न पे आपको ले जाने वाला हूँ जहाँ से ये सिर्फ आपको पढ़ के याद हो जाएगा। तो क्या है कि वर्ण उस मूल ध्वनि को कहते हैं जिसके खंड या टुकड़े नहीं किए जा सकते। मैं दोबारा रिपीट कर रहा हूँ, वर्ण उस मूल ध्वनि को कहते हैं जिसके खंड या टुकड़े नहीं किए जा सकते। जैसे अ, आ, सॉरी अ है, हर्षई है, ख है, ग है, र है इत्यादि। ये सभी क्या है? ये सभी वर्ण हैं क्योंकि इनके खंड नहीं किए नहीं किए जा सकते। इनके क्या है? इनके खंड नहीं किए जा सकते। ये सभी वर्ण हैं, इनके खंड नहीं किए जा सकते। तो हम समझ गए कि वर्ण क्या है। वर्ण उस मूल ध्वनि को कहते हैं जिसके खंड या टुकड़े नहीं किए जा सकते। नोट, यहाँ पे कुछ नोट किया गया है तो उसे समझिएगा। वर्णों के समूह को क्या कहते हैं? वर्णों के समूह को varnmala कहते हैं। हिंदी में कुल 48 वर्ण हैं। हिंदी में कितने वर्ण हैं? तो कहिएगा हिंदी में 48 वर्ण हैं। और वर्णों के समूह को क्या कहते हैं? वर्णों के समूह को varnmala कहते हैं। स्वर कितने? स्वर की संख्या 11 है। अ है, आ है, हर्षई है, दीर्घई है, हर्षऊ है, दीर्घऊ है, री है, ए, ऐ, ओ, औ है। ये क्या है? इनकी संख्या कितनी? इनकी संख्या कहिएगा, इनकी संख्या 11 है। इनकी संख्या कितनी? इनकी संख्या 11 है। इनकी संख्या 11 है। तो वर्णों के समूह को varnmala कहते हैं। हिंदी में कुल 48 वर्ण है, स्वर में 11 है। तो वर्णों के भेद को यहाँ पे हम देख लेते हैं। वर्णों के दो प्रकार हैं। वर्णों के कितने प्रकार हैं? कहिएगा वर्णों के दो प्रकार हैं। पहला है स्वर वर्ण, दूसरा है व्यंजन वर्ण। वर्ण कितने प्रकार के होते हैं? वर्ण दो प्रकार के होते हैं। यहाँ से भी आपका प्रश्न बन सकता है और बनेगा ही। वर्ण वहाँ पे पूछ देगा कि वर्ण कितने प्रकार के होते हैं, तो वहाँ पे कहीं कंफ्यूजन देता है, ऑप्शन दिया रहता है 2, 3, 4 ऐसे करके 5। तो वहाँ पे कई बच्चे क्या होते हैं, 3 पे टिक लगा देते हैं, 2 पे टिक लगा देते हैं, 1 पे टिक लगा देते हैं। इसलिए मैं बता दूँ कि वर्णों के दो प्रकार हैं, स्वर वर्ण हो गया आपका और एक व्यंजन वर्ण हो गया।
ये आपका डीएलएड एंट्रेंस एग्जाम में बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगा। साथ ही ये आपका बीएड वाला जो एग्जाम आने वाला है, फॉर्म अभी भराना स्टार्ट हो गया, बीएड के लिए भी ये महत्वपूर्ण है। तो बीएड के साथ साथ डीएलएड दोनों के लिए महत्वपूर्ण प्रश्न है। ये आपका एसएससी जीडी और एसएससी यूपी पुलिस के लिए भी महत्वपूर्ण प्रश्न ये बन सकता है। यहाँ पे हम लोग ध्यान देते हैं कि स्वर वर्ण वॉयल, यानी कि स्वर वर्ण किसे कहते हैं? वॉयल को स्वर वर्ण कहते हैं। स्वर उन वर्णों को कहते हैं, स्वर क्या है? स्वर उन वर्णों को कहते हैं जिनका उच्चारण किसी दूसरे वर्ण की सहायता के बिना होता है। स्वर वर्ण किसे कहते हैं? स्वर उन वर्णों को कहते हैं जिनका उच्चारण किसी दूसरे वर्ण की सहायता के बिना होता है। स्वर वर्ण किसे कहते हैं? स्वर वर्ण उस वर्ण को कहते हैं जिनकी, जिनका उच्चारण किसी दूसरे वर्ण की सहायता के बिना होता है, उसे स्वर वर्ण कहते हैं। सामान्य भाषा में इसे समझते हैं। इसके उच्चारण में कंठ तालु का उपयोग होता है, जीभ का, ओठ का नहीं। इसके उच्चारण में कंठ और तालु का उपयोग होता है, सिर्फ कंठ और तालु का उपयोग होता है, जीभ और ओठ का नहीं होता। ये दो प्रकार के होते हैं, मूल स्वर और संयुक्त स्वर। ये कितने प्रकार के होते हैं? ये दो प्रकार के होते हैं। ये दो प्रकार के होते हैं, पहला मूल स्वर, दूसरा संयुक्त स्वर। यहाँ से हम समझते हैं कि व्यंजन वर्ण किसे कहते हैं। व्यंजन वर्ण उस वर्ण को कहते हैं जिसके उच्चारण में स्वर वर्ण की सहायता ली जाती है। व्यंजन वर्ण उस वर्ण को कहते हैं जिसके उच्चारण में स्वर वर्ण की सहायता ली जाती है। इसके तीन भेद होते हैं, अंतःस्पर्श, स्पर्श व्यंजन एक पहला होगा, दूसरा अंतस्थ व्यंजन तथा तीसरा ऊष्म व्यंजन। इसके उच्चारण में क्या होता है कि इसके उच्चारण में आपका यहाँ पे इसके उच्चारण में स्वर वर्ण की सहायता ली जाती है। जैसे कि यहाँ पे हम समझा देता हूँ मैं इसे। इसके उच्चारण में क्या होता है, स्वर वर्ण की सहायता ली जाती है। जैसे कि यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो आपका ये, जैसे कि आपका यहाँ पे क हो गया, ख हो गया, ग हो गया, च, क, ख, ग, च इत्यादि बहुत सारे हैं जो कि आपका बिना व्यंजन वर्ण, स्वर वर्ण की सहायता की इसका उच्चारण नहीं हो सकता है। तो इसे भी हम लोग समझ गए। तो चलिए अब हम प्रश्न की ओर बढ़ते। तो ये महत्वपूर्ण प्रश्न है जो आप लोगों को एग्जाम के लिए दिया गया है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो दोस्तों मैं आप लोगों से एक ही बात कहूँगा कि चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ना नहीं भूलिएगा और इस सेशन को शेयर जरूर करिएगा। तो पहला प्रश्न है कि ध्वनि किसे कहते हैं? ध्वनि किसे कहते हैं? तो कई बच्चों का शायद जवाब मन में घूम रहा होगा कि ध्वनि किसे कहते हैं, ध्वनि किसे कहते हैं। तो ध्वनि किसे कहते हैं? स्वर को कहते हैं ध्वनि, ये गलत है, स्वर को ध्वनि नहीं कहते हैं। गूंज को भी ध्वनि नहीं कहते, ये भी गलत है। बोली को तो बोली को कहिएगा, बोली को भी ध्वनि नहीं कहते हैं। भाषा की लघुत्तम इकाई को ध्वनि कहते हैं। किसे ध्वनि का, ये ध्वनि किसे कहते हैं? ध्वनि किसे कहते हैं? तो ध्वनि किसे कहते हैं? भाषा की लघुत्तम इकाई को ध्वनि कहते हैं। भाषा की जो लघुत्तम इकाई होता है उसको ध्वनि कहते हैं। ऑप्शन सी आपका राइट है यहाँ पे। भाषा की लघुत्तम इकाई को ध्वनि कहते हैं।
दूसरा प्रश्न यहाँ पे बन रहा है कि निम्नलिखित अक्षरों में से मैं कौन स्वर है? निम्नलिखित अक्षरों में कौन स्वर है? घ स्वर है, छ स्वर है, प दीर्घई स्वर है या प स्वर है? तो आप लोग सोच के पहले वीडियो को पॉज करिएगा, उसके बाद अपना कमेंट दीजिएगा और फिर वीडियो आगे देखिएगा कि आपका जवाब सही है या गलत है। तो आप लोगों का जवाब शायद आ भी गया होगा, मैं इसका जवाब बताता हूँ। इसका जवाब राइट आंसर इसका होने वाला है। इसका राइट आंसर क्या होगा? दीर्घई होगा इसका राइट आंसर। सी आपका ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही होने वाला है। इस प्रश्न में क्या पूछा गया? इस प्रश्न में पूछा गया कि फ जो अक्षर व्यंजनों के किस वर्ग वर्ग में आता है? फ अक्षर जो है वो व्यंजनों के किस वर्ग में आता है? फ अक्षर प वर्ग में आता है, च वर्ग में आता है, तो वर्ग में आता है या क वर्ग में आता है? अगर किन्हीं को पता नहीं हो तो मैं बता दूं कि वर्ग क्या किसे कहते हैं। वर्ग जो होता है जैसे कि क से लेके आपका उआ तक हो गया, च से लेके आपका इया तक हो गया, ट से लेके आपका मूर्धन्य तक हो गया, तो ये इसकी क वर्ग में आ गया, च वर्ग में आ गया, ट वर्ग में, इसके बीच में जितने भी आती है वो सभी उसके अंदर आ जाते हैं। तो वैसे ही फ जो है वो आपका प वर्ग में आता है। फ किसमें आता है? फ आपका प वर्ग में आता है। फ प जो है वो प आपका फ प वर्ग में आपका फ आता है। फ किसमें आता है? प वर्ग में आता है। इस प्रश्न में क्या है? इस प्रश्न में है कि घ जो है वो अक्षर व्यंजनों के किस वर्ग में आता है? फ घ अक्षर जो है वो किस वर्ग में आता है? तो घ जो है वो तो वर्ग में तो नहीं आएगा, च वर्ग में भी नहीं आएगा, प वर्ग में भी नहीं आएगा। तो अब बचा है केवल एक, तो वो जो एक बचा है वही आपका राइट है कि क वर्ग में आता है आपका घ। यहाँ पे क्या कि भाषा किसे कहते हैं? भाषा किसे कहते हैं? मनुष्य की बोली को भाषा कहते हैं। कहिएगा मनुष्य की बोली को अगर भाषा कहते तो फिर हमारे भारत में बहुत सारी बोलियां बोली जाती है, सभी सो भाषा हो ही गया, लेकिन ये आपका गलत होगा। भाषा किसे कहते हैं? मनुष्य की बोली को भाषा कहते हैं। तो आप लोग एक बार सोचिए और हमें कमेंट करिए कि मनुष्य की बोली को भाषा कहते हैं, कहिएगा नहीं, भाषा जो है मनुष्य की बोली को नहीं कहते हैं, तो ये गलत है। पुस्तक को कहते हैं, ये भी गलत है। व्याकरण को, ये भी गलत है। आपका बचा केवल एक बी, ऑप्शन बी बिल्कुल सही है। यहाँ पे विचारों को प्रकट करने के माध्यम को भाषा कहते हैं। विचारों को प्रकट करने के माध्यम को भाषा कहते हैं। ऑप्शन बी राइट है। यहाँ पे भाषा, विचारों को प्रकट करने के माध्यम को भाषा कहते हैं। यहाँ पे ख जो है वो ध्वनि का उच्चारण स्थान क्या है? ख जो है वो आपका, ख जो है वो उसका ध्वनि का उच्चारण क्या है? तालु है, कंठ है, मूर्धा है, दंत है। एक बार आप लोग ख बोलिए मुँह से, ख ख ख ख ख ख ख में तालु का प्रयोग होता है? नहीं होता है। ख ख मूर्धा का भी नहीं हो रहा है, द का दंत का भी नहीं हो रहा है। यहाँ पे आपका ख ख कंठ का प्रयोग हो रहा है। तो क्या होगा आपका ऑप्शन ए आपका सही होगा, कंठ का प्रयोग होता है। यहाँ पे प्रश्न क्या है? प्रश्न है री ध्वनि का उच्चारण स्थान क्या है?
री जो ध्वनि है उसका उच्चारण स्थान क्या है? री ध्वनि का उच्चारण स्थान क्या है? कहिएगा री ध्वनि का उच्चारण स्थान कंठ है, तालु है, मूर्धा है, दंत है। तो यहाँ पे मैं अगर बात करूं तो ध्यान से सुनिएगा, री कंठ तो नहीं होगा, तालु री नहीं, दंत री नहीं। री का मैं अगर बोल रहा हूँ, री अगर मैं बोल रहा हूँ तो री में किसका प्रयोग हो रहा है? री में कहिएगा सर री में मूर्धा का प्रयोग हो रहा है। तो ये आपका ऑप्शन सी क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी आपका राइट जवाब हो जाएगा, मूर्धा का प्रयोग हो रहा है। तो दोस्तों ये था हमारा आज का टॉपिक, जहाँ पे आज हमने सीखा कि वर्ण एवं ध्वनि को हम लोग पढ़ा और जाना और समझा। तो मैं आप लोगों को आज का होमवर्क दे रहा हूँ, जो है आपका हमारी राष्ट्रभाषा क्या है, हमारी हमारी राष्ट्रभाषा क्या है, राष्ट्रभाषा को कमेंट करके बताना है। धन्यवाद।